जय हिंद दोस्तों। तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि पेपर अब ASSISTANT ACCOUNTANT के हमारा जो पेपर जो मेन फोकस था जिस पर, वो अब उसके पेपर होने लगे हैं, ठीक है। तो आज जैसे कि आप लोग थंबनेल पर देखे होंगे, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे क्या कि 22 FEBUARY 2022 यानी कि अभी जो आपके हाल में कल जो पेपर हुआ था UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT का, उसमें जो भी टॉपिक्स थे कंप्यूटर्स के, तो उसमें कौन कौन से मेजर टॉपिक्स थे, कहां से क्वेश्चन आए थे, कहां से क्वेश्चन नहीं आए थे, कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा आपको पढ़ना है, किस पे आपको मेनली फोकस करना है, किस पे आपको थोड़ा कम फोकस करना है, ये सारी चीजें आज हम पढ़ने वाले हैं। देखिए टॉपिक्स बताने से पहले या कोई भी पॉइंट बताने से पहले एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए यहां पर जो हम लोग आपको बताएंगे वो सिर्फ और सिर्फ 22 FEBUARY को जो पेपर हुआ है उसके बारे में बताएंगे। देखिए ऐसा नहीं होता है कि जो हम लोग बताएं एग्जैक्टली वही आपके कल क्वेश्चन के पेपर में आ जाए, ठीक है, यानी जो आपका पेपर नेक्स्ट होने वाला है जिस डेट को, उसी डेट पे वही सेम क्वेश्चन आपका आ जाए, ऐसा कंपलसरी नहीं होता। हम यहां पर आपको सिर्फ एक एस्टिमेटेड चीजें बताते हैं और जो हम जो लोग जो स्टूडेंट पेपर दिए हुए हैं उन स्टूडेंट से कांटेक्ट करके, उनसे बात करके हम लोग ये बस पूछते हैं कि आपका कौन सा क्वेश्चन आया था, कौन सा नहीं आया था, तो बस हम ये गेस कर सकते हैं कि ये चीजें आपकी इंपॉर्टेंट हैं और ये चीजें आपकी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिलहाल यहां पर आज हम लोग अब बात करते हैं 22 FEBUARY को जो आपका पेपर हुआ था, 22 FEBUARY को जो आपका पेपर हुआ था ASSISTANT ACCOUNTANT का, उसके पेपर के COMPUTER के जो मेन टॉपिक्स हैं उसके बारे में हम आपको आज हम डिस्कस अब करेंगे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहला पॉइंट है पाइथन। देखिए पाइथन से अगर देखा जाए तो फ्रॉम पाइथन प्रोग्रामिंग रिलेटेड और डायरेक्ट क्वेश्चन। देखिए हमारे जो पाइथन जो टॉपिक है, जो लैंग्वेज हमारा पाइथन है, इससे क्या पूछा गया था, प्रोग्रामिंग रिलेटेड, ठीक है, प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे और या तो डायरेक्ट क्वेश्चन, यानी direct question, direct question basically ये इजी होते हैं, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन क्या होते हैं, इजी होते हैं। पाइथन से रिलेटेड जितने डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे इजी आए हुए थे, ठीक। अभी आपको मैं लास्ट में एक चीज बताऊंगा जो लोग ओ लेवल से रिलेटेड जो आपको बहुत अच्छी न्यूज मिलेगी, ठीक है। ओ लेवल से रिलेटेड 22 FEBUARY को जो पेपर हुआ था उससे एक बहुत अच्छी मैं न्यूज आपको बताने वाला हूं, आप लास्ट तक वीडियो को जरूर से देखिएगा। अब देखिए उसके बाद किससे क्वेश्चन आया था, सी लैंग्वेज से। सी लैंग्वेज से जो क्वेश्चन आए हुए थे वो जैसे स्टूडेंट्स ने बताया है कि ज्यादा हार्ड नहीं थे, ठीक है। ओवरऑल सी लैंग्वेज की मेरी एक वीडियो बनी हुई है वन लाइनर्स की, उसको आप लोग जरूर से देख लीजिएगा। मेरी एक वन लाइनर की वीडियो बनी हुई है, उसको आप लोग जरूर से वहां पर जा करके देख लीजिए, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है computer network and topology LAN. हाँ, इससे क्वेश्चंस आए हुए थे। देखिए पहली चीज, यहां पर जितने टॉपिक लिखे हैं वो सारे के सारे टॉपिक वही हैं जिससे कि हमारे क्वेश्चंस हमारे ASSISTANT ACCOUNTANT के पेपर में आए हुए थे, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए computer network and topology, computer network की मेरी वन लाइनर की एक वीडियो बनी है, मैं बोल रहा था कि COMPUTER नेटवर्क से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे, तो ठीक है, जहां से आप लोग देखे होंगे वीडियो, मुझे को पता है कि आपने देखा होगा वीडियो, तो उसको जरूर से फिर से अगर आपने नहीं देखा है और अगर देख भी लिया है तो यार जाकर के उसको फिर से देख लो, ताकि आपके जो जितने भी छोटे छोटे क्वेश्चंस वन लाइनर्स के थ्रू जो प्रिपेयर हो सकते हैं उनको आप लोग जरूर से प्रिपेयर कर लें। ठीक है, तो देखिए COMPUTER नेटवर्क से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हुए थे। उसके बाद टोपोलॉजी, टोपोलॉजी के बारे में आपको मैंने बताया है, बस टोपोलॉजी, ट्री टोपोलॉजी, जितनी टोपोलॉजीज होती हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए थे। ठीक है, उसके बाद देखिए लैन, नेटवर्किंग के ही पार्ट में, नेटवर्किंग के ही आपके उसमें, नेटवर्किंग के ही वन लाइनर्स में मैंने आपको COMPUTER नेटवर्क में ही लैन के बारे में बताया है। ठीक है, अब देखिए जैसे कि अब ये लैन के बारे में पूछा था 22 फेब को, ठीक है, ये लैन के बारे में पूछा था 22 फेब को। अब हो सकता है जो आपका नेक्स्ट नेट, जो नेक्स्ट पेपर हो उसमें आपसे मैन और वैन के बारे में पूछ ले। ठीक है, इन तीनों के बारे में, लैन, मैन और वैन, इन तीनों के बारे में मैंने आपको बता रखी है वीडियो में, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है जा करके उसको देख लेना जरूर से। ठीक है, COMPUTER नेटवर्क से रिलेटेड मेरी एक वन लाइनर की वीडियो बनी हुई है, उसको जरूर से जा करके आप लोग देखेंगे। ठीक है, उसमें आपका मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्या कहूं 100% आपका COMPUTER नेटवर्क और जो आपका लैन वैन के बारे में है, ये सारी की सारी चीजें आपकी कवर अप हो जाएंगी। फिर उसके बाद बात रह गई टोपोलॉजी की, तो COMPUTER नेटवर्क का मैंने एक पूरा का पूरा वीडियो बनाया है। ठीक है, वो वन लाइनर नहीं है, वो पूरा एक ब्रीफ वीडियो है। उस ब्रीफ वीडियो पे मैंने आपको जितने डिफरेंट तरह की टोपोलॉजीज होती हैं, इंटरनेट से रिलेटेड वो वीडियो है, और जितने भी आपके टोपोलॉजीज होती हैं वो सारी की सारी मैंने आपको बताई हुई है मेरे इस वीडियो में। ठीक है, इंटरनेट से रिलेटेड जो वीडियो है उसमें मैंने आपको बता रखा है, तो प्लीज आप लोग उसको जा करके जरूर से देख लीजिएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ये देखिए एमएस एक्सेल 2016, यानी एमएस एक्सेल 2016 से देखो भाई कितने क्वेश्चन आए थे एक्सेल से, 10 से 15 क्वेश्चन, बहुत बड़ी बात है। एक ही टॉपिक से एमएस एक्सेल से रिलेटेड आपको 10 टू 15 क्वेश्चंस बताया था। जिसके पास भी सिस्टम है यार उस पर मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्रैक्टिकल करो, उस पर शीट्स बनाओ, उस पर फॉर्मूले लगाओ। ठीक है, प्रैक्टिकल जितना कर सकते हो उतना ज्यादा से ज्यादा करो। ठीक है, एमएस एक्सेल 2016 से आपके 10 से 15 क्वेश्चंस पूछे गए थे। ठीक है, एमएस एक्सेल 2016 याद रखिएगा 2016 से रिलेटेड। ठीक है, अब देखिए इसमें आपसे ये भी पूछा था कि इसका वो क्या है, एक्सटेंशन, एक्सटेंशन आपसे पूछ लिया गया था, एक्सटेंशन आपसे पूछा था, ठीक, घुमा के पूछा था, ट्विस्ट करके क्वेश्चन पूछा था, लेकिन पूछा था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक क्या है, एमएस पावर पॉइंट। ठीक है, एमएस पावर पॉइंट, एमएस पावर पॉइंट से क्वेश्चन पूछा था। ठीक है, अब देखिए बात क्या है कि अब एमएस एक्सेल में आपसे 22 फेब को पूछ चुका। ठीक, अब हो सकता है आपका जो नेक्स्ट पेपर हो उसमें आपसे एमएस वर्ड के बारे में पूछ ले। ठीक है, एमएस वर्ड के बारे में हो सकता है पूछ ले। ठीक है, सो ओवरऑल आपको क्या करना है, आपके एमएस ऑफिस, ठीक है, एमएस ऑफिस जो है आपका, इसको आप लोग पूरा का पूरा वेल प्रिपेयर्ड कर लीजिए। ठीक है, एमएस ऑफिस को आप लोग एकदम अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है अपना जिससे क्वेश्चन आया था ओएसआई मॉडल, ठीक है। ओएसआई मॉडल, सबसे पहले ओएसआई मॉडल यानी ओएसआई, देखिए मैं आपको यहीं पे बता देता हूं, जिसको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा वो क्लियर हो जाएगा, थोड़ा डर गए होंगे आप लोग ये चीज सुन के, लेकिन कुछ नहीं है, ध्यान से समझना। ओएसआई, ओएसआई का full form open system interconnection model, ठीक है, ओएसआई मॉडल होता है ना, तो open system interconnection model. The OSI model is a conceptual framework used to describe the functions of a network system. Hindi में पढ़ लें इसको, OSI model open system interconnection model एक वैचारिक ढांचा है जिसका उपयोग नेटवर्किंग सिस्टम के कार्यों का वर्णन करने के लिए किया जाता है, ठीक है। ओवरऑल ये भी किससे रिलेटेड है, नेटवर्किंग से रिलेटेड ही है, ठीक है। ये क्या है, एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क है, यानी कि एक वैचारिक ढांचा है जिसका यूज किस लिए किया जाता है, किसी भी नेटवर्किंग सिस्टम को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है। किसी भी नेटवर्किंग सिस्टम को अगर हम कहें तो इस तरह से ब्रॉड करने के लिए, किसी भी नेटवर्किंग सिस्टम को वर्णन करने के लिए उसका हम इसको, इसको यूज करते हैं ओएसआई मॉडल को, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट देखिए, ओएसआई मॉडल से भी क्वेश्चन आया था। मेन बात क्या है कि ओएसआई मॉडल से भी क्वेश्चन आया था। उसके बाद देखिए मैं आपसे बोलता हूं कि भाई पढ़ लिया करो कुछ चीजें डब्ल्यू डब्ल्यू ई से रिलेटेड मैंने आपको वीडियो में अपनी बताई है, इंटरनेट वाली जो मेरी वीडियो है उसमें मैंने आपको बताया था कि भाई ये सारी चीजें जो बेसिक बेसिक है उनको जरूर से पढ़ लेना, ठीक है। सो अब नेक्स्ट पॉइंट अपना क्या देख रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई के डब्ल्यू डब्ल्यू के फाउंडर पूछा था, ठीक है, डब्ल्यू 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 के फाउंडर के नाम पूछा हुआ था, उसका कौन है भाई, टिम बर्नर्स ली, याद रखना इस चीज को, डब्ल्यू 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 के फाउंडर के नाम पूछा था टिम बर्नर्स ली, ठीक है, वो कौन है मतलब टिम बर्नर्स ली है भाई, याद रखना इस चीज को, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, no question from HTML and Java. देखिए मैं आपसे बोला था ना ओ लेवल वालों के लिए गुड न्यूज है कि आप लोग जो डर रहे थे कि भाई बहुत ज्यादा हार्ड पेपर आ जाएगा, ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। No question from HTML and Java, HTML और जावा जो है उससे कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा था, लेकिन फिर भी मैं फिर आपसे बोल रहा हूं कि ये जो एनालिसिस है वो है 22 FEBUARY का, ठीक है, ये 22 FEBUARY का एनालिसिस है। नेक्स्ट पेपर में आपका क्या हो जाए ये 100% श्योर कोई नहीं बोल सकता, बट हाँ ये बोला जा सकता है कि ज्यादा हार्ड पेपर नहीं आया था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है नो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से कोई भी क्वेश्चन नहीं था, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से कोई क्वेश्चन नहीं था। अगर बहुत क्वेश्चन आए हुए थे तो सी लैंग्वेज से क्वेश्चन आए थे, और इसी का मैंने आपको वीडियो बना दिया है मैंने, ठीक है, मैंने आपके लिए वीडियो बनाया था, वन लाइनर का वीडियो बना हुआ है मेरा, प्लीज उसको जाकर के आप लोग चेकआउट कर लेंगे, ठीक है, उसको जाकर के चेक कर लेना, उसको पढ़ लेना जरूर से, ठीक है। उसमें जितनी चीजें मैंने बताई हैं उसको आप लोग कवर अप कर लेंगे, आपका जितनी भी लैंग्वेज रिलेटेड क्वेश्चन होंगे वो आपके सारे के सारे कवर अप हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्या बोल रहा है हमसे कि देखिए भाई अब यहां पर देखना ओवरऑल जितना मैंने आपको टॉपिक बताया है उससे रिलेटेड अब यहां पे समझना। ओवरऑल इजी पेपर, देखो अगर मैं तुमसे बोलूं कि पेपर कैसा आया था, मीडियम था, हार्ड था, किससे रिलेटेड, देखो यहां पे मैं पूरा पेपर नहीं कवर कर रहा, ये सिर्फ और सिर्फ आपके COMPUTER से रिलेटेड कुछ चीजें हैं, ठीक है, ये COMPUTER से रिलेटेड चीजें हैं। तो COMPUTER का जो पेपर आया था वो इजी था, ठीक है, COMPUTER का जो पेपर आपका बना था UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT PAPER में 22 FEBUARY को, वो पेपर कौन सा था? इजी था, ठीक है। लेकिन किसका टॉपिक मैं आपको बता रहा हूं? COMPUTER से रिलेटेड। अब लेकिन हाँ, ये भी है कि अगर आपने COMPUTER में मिनिमम 50% मार्क्स नहीं गेन किया तो आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा, मतलब आप उस लिस्ट से बाहर हो जाओगे, ठीक है। आपको इसमें मिनिमम इतना कवर करना ही करना है, बाकी सब में आपने कितने किया, doesn't matter if you didn't gain at least 50% in your computer paper. Okay, so अब अपना क्या है, नेक्स्ट क्या है, what we have to prepare is about to fundamental shortcuts and MS Office. हाँ, अब यहां पे देखना है कि क्या प्रिपेयर करना है अपने को। अपने को प्रिपेयर करना है फंडामेंटल के बारे में, शॉर्टकट्स के बारे में और एमएस ऑफिस के बारे में। अब देखो, फंडामेंटल मैंने तुमको पढ़ा रखा है भाई, वीडियो को मेरी देख लो, मैंने पूरी चीजें फंडामेंटल के बारे में COMPUTER की बता रखी है, ठीक है। नेक्स्ट है शॉर्टकट्स। शॉर्टकट्स भी मैंने आपको, अ, जितना भी हो सका मेरे से एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल का मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। उसको भी जरूर से आप लोग प्रिपेयर कर लेंगे मेरी वीडियोस से। इंपॉर्टेंट जितने शॉर्टकट्स मैंने आपको बताए हुए हैं वो सारे के सारे, चाहे वो फंक्शन कीज की तरफ से हो, एडिशनल कीज की तरफ से हो, या फिर आपके न्यूमेरिकल्स की तरफ से हो, मतलब जो शॉर्टकट हमारे 1 2 3 4 यूज करके हुए थे, वो सारे शॉर्टकट्स आप लोग प्रिपेयर करेंगे। लास्ट क्या है, एमएस ऑफिस। एमएस ऑफिस के बारे में आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है। देखो एमएस एक्सेल से पूछा है और एमएस पावर पॉइंट से पूछा है, बचा कौन सा है, एमएस वर्ड। एमएस वर्ड अभी भी आपका रिमेनिंग है, एमएस वर्ड अभी भी आपका रिमेनिंग है, तो बहुत ज्यादा चांसेस है, बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपसे नेक्स्ट जो आपके एग्जाम्स होंगे उसमें आपसे एमएस वर्ड के बारे में पूछ सकता है, बहुत ही ज्यादा चांसेस है। बल्कि मैं तो कहूंगा 100% मुझे लग रहा है कि आपसे एमएस वर्ड से क्वेश्चन पूछेगा। सो प्लीज जाओ मेरी एमएस वर्ड की वीडियो को देखो, ठीक है। एमएस वर्ड के बारे में जितने इंफॉर्मेशन मेरी वीडियो से कलेक्ट कर सकते हो उसको कलेक्ट कर लेना, ठीक। अब नेक्स्ट क्या बोल रहा है, कवर प्लीज अबाउट फंडामेंटल। हाँ यार, फंडामेंटल के बारे में जरूर कवर करना, जितने भी हमारे फंडामेंटल से रिलेटेड चीजें होती हैं उनको जरूर से कवर करना। जैसे कि अपना यहाँ पे अगर हम बात करें तो, अ, बाइनरी नंबर जो होता है, ठीक है, बाइनरी हो गया, उसके बाद, अ, अपना जो ऑक्टेट नंबर होता है और अपना हेक्साडेसिमल नंबर जो होते हैं, ठीक है, हेक्साडेसिमल, ठीक है, इन सारी चीजों को कवर अप कर लेना जरूर से, ठीक है। तो अब यहां पर यह देखने को मिला ओवरऑल कि हम लोग जो सोच रहे थे कि ओ लेवल से रिलेटेड, ओ लेवल से रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, बहुत हार्ड पेपर होने वाला है, तो ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। फिलहाल अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि बहुत हार्ड पेपर आए, on an average easy paper आया था COMPUTER से रिलेटेड, ठीक है। इजी जो COMPUTER का पूरा पार्ट था, COMPUTER का जो पूरा सेक्शन था, उसे इजी पेपर आया हुआ था। जितने स्टूडेंट से हमारी बातचीत हुई उन्होंने यही बताया कि COMPUTER का जो, अ, अपना जो सेक्शन था वो क्या था, इजी था। चलो फिर अब इस वीडियो को तो आप लोगों ने देख लिया, अब जाओ जितनी मैंने आपको वीडियो बताई है मेरी एमएस वर्ड की, एमएस ऑफिस की, फंडामेंटल की, शॉर्टकट्स की, इंटरनेट की और अपनी जो ये थी नेटवर्क एंड, अ, नेटवर्किंग से रिलेटेड जो वीडियो थी उसको प्लीज जाकर के चेकआउट करो, ठीक है। चलो फिर आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।